आप लोगों के घर जो है यह मुझे बताएं पहले जो है जी आप लोगों के घर कोई रसीयों से चड़ते उतरते थे कोई ऐसा रास्ता हो के जो रसीयों पकड़के लोगों आप लूए नहीं यहां पर तो इसकोई नहीं पहले रहते हैं और को यह सीडियों से चड़ने उतरने का काम करते था कोई घर वे हैं और को इस तरह के चड़ने उतरने का काम मेरे अम्मा अम्मी के घर के नीचे वाले जो ओनर हैं उनके घर पर रसियां लगी है वो रसी पकड़के चड़ते हैं वो उमर वाले हैं सिर्फ दो लोग ही रहते हैं तो उनकी बहुत उमर है तो उनकी सीड़ियों का याद आया मुझे आपने बोला तो मैं कभी भी देखती अब मैसूर जाते हो जब आप मैसूर में जाते हो तो वो उपर रहती है नीचे रहती है उपर फर्स फ्लोर पर तो आप इसका मतलब रसियां देखते वे जाते हो जब उपर चड़ते हो जी हाँ बाजू में देखके जाते हो ना कि रसियां लगी है कि चड़ने के लिए इस को कहते हैं परफारबंस ठीक ना इस परफारबंस ठीक ना इस परफारबंस ठीक ना इस